आप दो सौ किलोमीटर जा रहे हैं चार चक्का पूरा का पूरा बुकिंग करके, तो उस केस में आपका किराया लगभग पाँच हज़ार तक आ जा सकता है। लेकिन हमारे साथ चलते हैं तो आपका किराया छह सौ से आठ सौ के अंदर ही लाई करने वाला है। पहले पूरा किराया देना पड़ता था, फिर एक तरफ का किराया देना पड़ता है और अब एक सीट का किराया देना पड़ेगा बस। पहले जो दो हज़ार पैसेंजर्स होने वाले हैं उनको एग्जैक्ट बस के किराए में ही घर छोड़ने वाले हैं। गर्मी के लिए एसी इंक्लूडेड है और टोल भी फेयर में इंक्लूडेड होगा, कोई एक्सक्लूडेड चार्ज नहीं है। बस का ट्रैवलिंग एक तरफ से एक तरह से समझिए तो एक सजा के बराबर है। चार रुपया के आसपास प्रति किलोमीटर के हिसाब से अगर हम देखें तो उससे ज्यादा किराया नहीं जाने वाला है।
मैक्सिमम आप मात्र चार रुपया पर किलोमीटर दे करके आप एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं।
बुकिंग करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा, सीट बुक ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा।
भाई साहब, अगर आप बिहार के किसी भी जिला के रहने वाले हैं, अगर आप सफर करते हैं और सफर के दौरान महंगा किरायों से अगर आप परेशान हो चुके हैं तो सीट बुक नाम की एक ऐसी कंपनी मार्केट में आ चुकी है जिसमें मात्र आपको एक सीट बुक करनी है और वो सीट बुक करने के बाद आप एक जगह से दूसरे जगह पर आसानी से पहुंच सकते हैं। अभी उस कंपनी का ओनर हमारे साथ है, बातें करेंगे कि आखिर ये कंपनी काम कैसे करती है और क्या हमको पूरी गाड़ी बुक करनी पड़ेगी कि एक सीट बुक करेंगे तो हम आप एक जगह से दूसरे जगह पर जा सकते हैं। भैया, क्या लगता है, क्या सोच करके इस कंपनी की शुरुआत कर रहे हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत ज्यादा लोग महंगे महंगे किराए से परेशान हो चुके हैं।
देखिए, इसको स्टार्ट करने की कुछ कुछ ऑब्जेक्टिव रीजंस हैं। जैसे सबसे पहले अगर हम देखें तो अगर आप बस से जा रहे हैं आठ घंटा या छः घंटा लगा करके, तो चार चक्का से जाएंगे आप ऑब्वियसली थोड़ा समय घंटा दो घंटा समय कम लगेगा। दूसरा रीजन ये है अफोर्डेबिलिटी। अगर आप पूरा गाड़ी बुक करते हैं और वहीं पर एक सीट बुक करते हैं तो प्राइसेस में, फेयर में, किराए में काफ़ी डिफरेंस आ जाता है। अगर आप दो सौ किलोमीटर जा रहे हैं चार चक्का पूरा का पूरा बुकिंग करके, तो उस केस में आपका किराया लगभग पाँच हज़ार तक आ जा सकता है। लेकिन हमारे साथ चलते हैं तो आपका किराया छः सौ से आठ सौ के अंदर ही लाई करने वाला है।
यानी जो अभी तक लोग हजारों रुपया किराया देते थे, चार से पांच हजार रुपया जो किराया देते थे, अब उनका सफर मात्र पांच से सात सौ आठ सौ रुपया में पूरा हो जाएगा।
हाँ जी, बिल्कुल हो जाएगा सात आठ सौ में पूरा।
अच्छा, अगर हमको पटना से दरभंगा जाना हुआ तो दरभंगा की दूरी मोटा मोटी लगभग दो सौ किलोमीटर अगर मान के चले तो दो सौ किलोमीटर जाने के लिए कितना किराया आपके कंपनी में पे करना पड़ेगा?
वही छह सौ से आठ सौ के अंदर लाई करेगा।
मतलब छह सौ से आठ सौ रुपया किराया दे करके कंफर्टेबल जोन में आसानी से विथ ए सी के साथ सफर कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, एसी के साथ सफर करने वाले हैं आप लोग।
अच्छा, इसके पहले इस प्रकार की कंपनी मार्केट में नहीं थी। पहले क्या है कि दोनों तरफ का किराया देना पड़ता था, उसके बाद से एक तरफ का किराया देना पड़ता था। क्या सोच करके इस कंपनी की शुरुआत कर रहे हैं और लोगों का क्या डिमांड है? आखिर रिसर्च किए होंगे ना मार्केट में, लोगों का क्या व्यक्तिगत डिमांड है सर?
जैसे पहले पूरा किराया देना पड़ता था, फिर एक तरफ का किराया देना पड़ता है और अब एक सीट का किराया देना पड़ेगा बस।
तो यानी अब आप एक सीट बुक करिए और बिहार के अड़तीसों जिला में से किसी भी जिला में जाना हो तो आसानी से आदमी सफर कर सकता है।
जी बिल्कुल आसानी से करेगा।
अच्छा, इसकी शुरुआत कब से हो रही है, कब से लोग जो है कि आपकी कंपनी के साथ जुड़ करके एक दूसरे जगह जा सकते हैं,
से गाड़ियां चालू हो जाएंगी।
यानी ट्रेवलिंग शुरू हो जाएगा और बुकिंग आज से भी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, आप बिल्कुल आज से भी कर सकते हैं।
देखिए, ये जो कंपनी है सीट बुक नाम से, ये कंपनी हालांकि नई है और जो पहले दो सौ कस्टमर होंगे, कितने कस्टमर?
पहले दो हज़ार कस्टमर होंगे।
दो हज़ार, यानी शुरुआत के जो दो हज़ार कस्टमर होंगे उन लोगों के लिए कुछ विशेष व्यवस्था।
हाँ जी, पहले जो दो हज़ार पैसेंजर्स होने वाले हैं उनको एग्जैक्ट बस के किराए में ही घर छोड़ने वाले हैं। घर नहीं, उनके डेस्टिनेशन पॉइंट पे। लाइक आप दरभंगा से हैं तो Darbhanga airport, Darbhanga bus stand और जो टॉप पिकअप पॉइंट्स या ड्रॉप पॉइंट्स होते हैं शहर के, वहाँ पर।
यानी अगर आप पटना से किसी भी शहर में जाते हैं, किसी भी शहर से पटना आते हैं, तो जो किराया आप बस को देते हैं वो किराया आप इनके टैक्सी को दीजिए, इनके कार सर्विस को दीजिए और आपको आसानी से उस जगह पे पहुंचा दिया जाएगा। ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है। अच्छा, सर्विस कैसा रहेगा? रास्ते में टोल पड़ते हैं, इसके अलावा लोग गर्मी से परेशान होते हैं, तो लोग सोचेंगे कि भाई इतने कम किराए में क्या ए सी की व्यवस्था रहेगी कि नहीं?
आ, गर्मी के लिए ए सी इंक्लूडेड है और टोल भी फेयर में इंक्लूडेड होगा, कोई एक्सक्लूडेड चार्ज नहीं है,
अलग से आपको किसी भी तरीके का कोई भी चार्ज नहीं देना रहेगा।
बिल्कुल नहीं देना है, कोई भी चार्ज नहीं देना है अलग से।
अच्छा, पिकअप और ड्रॉप की क्या फैसिलिटीज है, कहां से आप रिसीव करेंगे, कहां पे छोड़ेंगे, लोग ये जानना चाहेंगे।
किसी भी शहर के टॉप पॉइंट्स जो है वो पिकअप और ड्रॉप पॉइंट्स होंगे। मैं पटना का बता देता हूँ, Patna airport, Patna railway station, Rajendra Nagar terminal, Gaighat और जो भी टॉप पॉइंट्स होते हैं जहाँ से आप बस पकड़ते हैं या जो भी हो वहाँ से आप चल सकते हैं।
यानी आप सीट बुक कंपनी के माध्यम से पटना में अगर आप आते हैं या बिहार के किसी भी जिला में आते हैं और एक दूसरे जिला में आपको सफर तय करना है तो आपको पूरी की पूरी कंपनी की गाड़ी बुक करने की जरूरत नहीं है, मात्र आप एक सीट बुक करके आप अपने जगह पे पहुंच सकते हैं बहुत ही कम कीमत में। यूं समझिए तो पहले पांच पांच हजार किराया देना पड़ता था एक गाड़ी को ले जाने के लिए, अब मात्र वो किराया पांच सौ से सात सौ में हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं बिहार के वासियों के लिए बहुत अच्छी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि लोगों को बहुत ज्यादा किराया अभी तक देना पड़ता होगा। आ, क्या लगता है ये कंपनी कितना इसमें रिसर्च की है, लोगों का क्या डिमांड रहा है मार्केट में जब आप रिसर्च कर रहे थे तो?
रिसर्च तो लगभग एक साल का है, डेवलपमेंट टाइम।
अच्छा, एक साल रिसर्च किया है, अभी तक ऐसी कोई कंपनी आई नहीं है।
हाँ जी बिल्कुल।
लोग सोचने मतलब चालू करने से पहले उसकी बुराइयों को भी सोचने लगते हैं, तो क्या सोच करके इसकी शुरुआत कर रहे हैं, क्योंकि लोग किराया बहुत ज्यादा दे पा रहे हैं अभी मार्केट में।
देखिए, बुराई और अच्छाई तो साथ साथ चलते रहते हैं, लेकिन हम आ, किराया को कम कर देंगे और आपकी अफोर्डेबिलिटी भी कम कर देंगे काफ़ी। जहां आप पाँच हज़ार दे रहे थे वहां आप छः सौ आठ सौ में दे करके जाएंगे। दूसरी बात, आप आराम से जाएंगे। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप चार चक्का में जाते हैं तो रिलैक्स होकर के जाते हैं, और बस में जाते हैं तो बस के बारे में मुझे कुछ, बस का ट्रैवलिंग एक तरफ से एक तरह से समझिए तो एक सजा के बराबर है, लेकिन आप चार चक्का से अगर जा रहे हैं तो थोड़ा सा रिलैक्स होता है आदमी, थकता नहीं है।
बिल्कुल। अच्छा, किराया कैसे आप लोग जो है कि क्रिएट करते हैं? अगर हमको एक जगह से दूसरे जगह जाना है तो किराया कैसे मतलब आप लोग जनरेट करते हैं, कैसे पेमेंट होता है?
वो हमारा एक बेसिकली एल्गोरिदम भी है जिसमें दो तीन फैक्टर हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि डिस्टेंस कितना है, दूसरा चीज़ देखते हैं कि देखिए डिमांड पर भी निर्भर करता है। अगर कोई शहर है जहां पर बहुत कम गाड़ियां जा रही है या रोड सही नहीं है, अगर इस तरह की कोई समस्याएं आती है तो थोड़ा सा फ्लक्चुएटेड हाई किराया आपको दिखेगा। लेकिन मैं एक रफ आइडिया बता दूं, चार रुपया के आसपास प्रति किलोमीटर के हिसाब से अगर हम देखें तो उससे ज़्यादा किराया नहीं जाने वाला है।
यानी एवरेज देखा जाए तो कोई भी गाड़ी में अगर आप बैठते हैं तो एवरेज लगभग चार रुपया के आसपास तक किराया रहेगा, मैक्सिमम है।
वो एवरेज नहीं है, वो मैक्सिमम है।
यानी मैक्सिमम आप मात्र चार रुपया पर किलोमीटर दे करके आप एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं।
जी मैक्सिमम है।
जो पहले दस से पंद्रह रुपया पर किलोमीटर देना पड़ता था उसको इतना शॉर्ट में लेकर के मात्र चार रुपया पर किलोमीटर दीजिए और आप एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं। ये सर्विस अभी कहां कहां बिहार के किन जिलों में शुरू हो रही है और लोग जो है कि कैसे इसको बुक कर सकते हैं?
बिहार के अड़तीसों जिले में चलने वाली है और बुकिंग करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा, सीट बुक ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा। बाकी आप लॉगिन रजिस्ट्रेशन कीजिए।
देखिए, आपको सोशल मीडिया के माध्यम से मैं बता रहा हूं कि आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाकर के SEAT BOOK नाम से सर्च करना है। सीट का स्पेलिंग बता दे रहे हैं एस ई ए टी, और बुक का तो आपको पता है बी डबल ओ के। चारों का चारों जो मतलब जो भी वर्ड मीनिंग है इसमें स्पेस नहीं लगाना है। इसको सर्च करिएगा तो लाल कलर का लोगो आएगा, आप उसको डाउनलोड करिएगा डाउनलोड करिएगा स्क्रीन पर भी हम आपको दिखा देंगे। और डाउनलोड करके आप वहां से लॉग इन करेंगे तो तमाम सारी जानकारियां आपको मिल जाएगी। बाकी स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है और कोई भी जानकारी चाहिए तो नंबर पर कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। बाकी इतनी अच्छी कंपनी की शुरुआत हुई है तो बधाई तो जरूर दीजिए। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं प्रतिक्रिया दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।